दोस्तों, आज का ये वीडियो देखने के बाद आप भी यही बोलने वाले हैं कि भूख के कारण पाकिस्तान की सेना और पाकिस्तान की वायुसेना का दिमाग पूरी तरीके से सटिया चुका है। अभी भारत ने पीओके को वापस लेने के लिए जंग का भी ऐलान नहीं किया है, लेकिन उससे पहले ही भिखारिस्तान ने अपने अंतिम हथियार को मैदान में उतार दिया है। और इस हथियार के कारण पाकिस्तान अब अमेरिका और यूरोप के देशों की रेडार पर आ चुका है। दरअसल पूरा मामला कुछ इस प्रकार है कि हाल ही में ही पाकिस्तान ने अपने टेंथ जनरेशन के फाइटर जेट यानी कि जे एफ सेवनटीन थंडर पर अपनी रात नाम की परमाणु मिसाइल को लगा दिया है। और इस मिसाइल को जे एफ सेवनटीन थंडर में लगाने के बाद पाकिस्तान के फाइटर जेट इस समय भारतीय सीमा के पास में चक्कर लगा रहे हैं। पाकिस्तान ने राद मिसाइल को इसलिए भी जे एफ सेवनटीन थंडर पर लगाने का फैसला लिया है क्योंकि इस समय पाकिस्तान की वायुसेना भारत के रफाल फाइटर जेट से पूरी तरीके से डरी हुई है। राद मिसाइल की अगर बात की जाए तो ये एक सबसोनिक मिसाइल है जिसको पाकिस्तान ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में डिजाइन किया था। पाकिस्तान को इस मिसाइल को बनाए 26 साल हो चुके हैं, लेकिन अभी तक भी पाकिस्तान ने इस मिसाइल को मैदान में नहीं उतारा था। राद मिसाइल को जे एफ सेवनटीन थंडर में लगाने का फैसला इसलिए भी लिया गया है क्योंकि इस मिसाइल की रेंज साढ़े पाँच सौ किलोमीटर है और पाकिस्तान इस मिसाइल को अपने एफ सिक्सटीन और J F seventeen thunder fighter jet पर लगा सकता है। इस मिसाइल को जे एफ सेवनटीन थंडर में लगाने का एक कारण यह भी है कि भारत को इस बात का साफ संदेश दिया जा सके कि अगर तुमने रफाल फाइटर जेट की मदद से पीओके में स्ट्राइक की तो हम भी एक ही झटके में भारत के रफाल फाइटर जेट के बेस को पूरी तरीके से नेस्तनाबूद कर देंगे। हम किसी अमेरिका और यूएन के प्रतिबंधों की परवाह बिल्कुल भी नहीं करेंगे। पाकिस्तान इस राद मिसाइल की धमकी भारत को इसलिए भी दे रहा है क्योंकि हाल ही में ही हमने अपने फाइटर जेट पर रुद्रम मिसाइल को लगाने का फैसला लिया है। पाकिस्तान इस मिसाइल को लेकर भी इस समय पूरी तरीके से बौखलाया हुआ है क्योंकि रुद्रम मिसाइल की मदद से हम काफी आसानी से एडवांस से एडवांस डिफेंस सिस्टम को तबाह कर सकते हैं और इस समय पाकिस्तान के पास तो चाइना के बिल्कुल कबाड़ डिफेंस सिस्टम मौजूद हैं, इनको तो हमारी रुद्रम मिसाइल काफी आसानी से ही मारकर गिरा देगी। और ये तो पाकिस्तान के साथ वो केस हो गया कि गरीबी में आटा गीला। अभी तक आपको पता चल ही चुका होगा कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर रफाल फाइटर जेट का कितना खौफ है। अब इस मिसाइल को तो पाकिस्तान ने अपने फाइटर जेट में लगा ही लिया, अब इस मिसाइल का आप तोड़ भी सुन लीजिए। अगर पाकिस्तान की तरफ से इस मिसाइल को भारत के ऊपर दाग दिया जाता है तो हमारे पास जो परदुम इंटरसेप्टर मिसाइल है वो पाकिस्तान की इस मिसाइल को 80 किलोमीटर ऊपर मारकर गिरा देगी। और इस समय भारत के पास एस फोर डिफेंस सिस्टम भी मौजूद है, जिसकी मदद से इस मिसाइल को हम पाकिस्तान के अंदर ही मारकर गिरा सकेंगे। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमको पाकिस्तान की इस मिसाइल का जवाब देने के लिए क्या हमको भी अपने फाइटर जेट में परमाणु मिसाइलों को लगाना चाहिए, हाँ या फिर ना? इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video.